दीपावली पर आदेशों को दरकिनार कर जमकर चलाए गए पटाखों की वजह से शहर की हवा अब दम घोटू हो गई है। ऐसे में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने दीपावली से पहले और दीपावली के दिन प्रदूषण के आंकड़ों की जांच की तो पाया कि सप्ताह भर पहले के मुकाबले अब हवा की गुणवत्ता दोगुना ज्यादा खराब है। वहीं आपको बता दें, अगर आगरा की बात की जाए तो आगरा में भी जहरीली हवा से स्थिति काफी ज्यादा खराब है। सबसे ज्यादा प्रदूषण ताजमहल के आसपास बढ़ा हुआ पाया गया है, जबकि ताज को प्रदूषण से बचाने के नाम पर टीटीजेड अथॉरिटी ने कई प्रतिबंध लगा रखे थे। तो ऐसे में ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि जहरीली किस तरह से आगरा की हवा हो चुकी है। दिवाली के समय पर, दिवाली के दिन जिस तरह से खूब आतिशबाजी की गई, उसके बाद पूरे देश की हवा अब जहरीली हो चुकी है। और ऐसे में ये ताजमहल की तस्वीरें देख सकते हैं कि ताजमहल के आसपास का इलाका कितना ज़्यादा वहां पर पॉल्यूशन नजर आ रहा है और, और हवा में जो जहरीलापन है उससे लोगों को भी परेशानी साफ तौर पर उठानी पड़ रही है। तो आपको बता दें, आगरा में भी जहरीली जो ये हवा है वो हो चुकी है। ताजमहल पर सबसे ज़्यादा प्रदूषण देखा जा रहा है। ताजमहल और उसके आसपास के इलाकों में ये तस्वीर देख सकते हैं कि किस तरह से ताजमहल भी सही से नज़र नहीं आ रहा, धुंधला धुंधला सा ताजमहल नज़र आ रहा है। वो इसलिए क्योंकि दीपावली के दिन जिस तरह से पूरे देश में आतिशबाजी की गई, पटाखे जलाए गए, हालांकि सरकार की तरफ से बैन लगाए गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी खूब पटाखे चलाए गए, खूब आतिशबाजी की गई, जिसका नतीजा ये हुआ कि अगले दिन चारों ओर सिर्फ और सिर्फ धुंध नजर आ रही थी। हालांकि अगर बात दिल्ली एनसीआर की की जाए तो वहां पर भी स्थिति काफी ज्यादा खराब होती नजर आ रही है। वहीं आपको ये भी बता दें कि रविवार यानी कि कल से पहले स्थिति सही होने का कोई भी अनुमान नहीं है, यानी कि एक दो दिन और स्थिति जहरीली हवा की ऐसे ही बनी रहेगी, प्रदूषण का स्तर इसी तरह से बना रहेगा, कोई भी राहत इसमें नहीं मिलने वाली है।